हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam Helper में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, आपके काफ़ी सवाल आ रहे थे कि सर SSC mts का जो हमारा डिस्क्रिप्टिव यानी कि ऐसे और लेटर वाला जो एग्ज़ाम है वो पहले हुआ या हमारी जो रनिंग है, जो भागदौड़ है, जो Physical है, जो पीएसटी है वो एग्ज़ाम पहले होगा। तो उसी तो दोस्तों यही डाउट मैं आपका इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ कि आपका पहले डिस्क्रिप्टिव लेटर होगा या रनिंग दौड़ आपकी पहले होने वाली है, ठीक है। तो देखिए आपको यहाँ पर स्क्रीन पर कुछ डाटा शो हो रहा होगा, जैसा कि मैं अपने मोबाइल में ओपन कर लेता हूँ और आपको भी वहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, आप इसको देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाके चौबीस नंबर पेज पर आपको दिख जाएगा मोड ऑफ सिलेक्शन। यहाँ पर लिखा है कि पहला जो पॉइंट है एटीन पॉइंट वन, यहाँ पर लिखा है कि आपके जो मिनिमम मार्क्स होने चाहिए क्वालिफाइंग के लिए वो लिखे गए, उसको छोड़िए। एटीन पॉइंट टू में देखिए क्या लिखा है कि the recruitment process for the post of M T S will consist paper first, यानी कि जो आपका हो चुका है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। दूसरा उन्होंने लिखा है कि Descriptive Paper, और उसके बाद लिखा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी कि पहला आपका पेपर हो चुका है, सेकंड आपका डिस्क्रिप्टिव होगा एमटीएस के लिए, ठीक है, और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट जो भी होंगे आपके हो जाएंगे और उसका आपका सिलेक्शन हो जाएगा। चलिए एटीन पॉइंट थ्री पॉइंट लिखा है कि the recruitment process for the post of havildar will consist of paper first होगा, यानी जो हो चुका है आपका, इसके बाद कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो हो चुका है, ठीक है, इसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी कि पीईटी यानी कि दौड़ भाग होगी आपकी, और आपका पीएसटी होगा यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, यानी कि जो चेस्ट वगैरह नापी जाएगी, हाइट वगैरह वो देखी जाएगी, ठीक है। चलिए, और उसके बाद लिखा कि paper second descriptive and document verification. तो जो एमटीएस का प्रोसेस है उसमें पेपर फर्स्ट, डिस्क्रिप्टिव, डॉक्यूमेंट, जब आप उसका देखेंगे हवलदार का तो उसमें पेपर फर्स्ट, दौड़ भाग, उसके बाद Descriptive Paper, उसके बाद आपका जो है डीवी होगा, यानी कि कहीं ना कहीं डिस्क्रिप्टिव का जो डिस्क्रिप्टिव जो हवलदार का होगा वो दौड़ भाग के बाद होगा। तो ये डाउट मैं आपको इसके लिए करने क्लियर करने आया था इस वीडियो में कि इसमें देखिए, हालांकि इसमें प्रॉपर मेंशन नहीं है, इसमें बस सिलेक्शन लिखा है कि किस तरीके से होगा, इसमें ये कहीं पे भी लिखा है कि पहले वो होगा, बट इस नोटिस के अकॉर्डिंग देखें तो पहले आपका पेपर हो चुका है, अब आपकी दौड़ भाग होगी, फिर आपका डिस्क्रिप्टिव होगा जो कि छः तारीख को लगा हुआ है। अब देखिए एक ही बार एमटीएस जो है डिस्क्रिप्टिव लेगा, तो हो सकता है कि इसके रिगार्डिंग मैं आपको जल्द ही एक रिजल्ट के लिए एक और एक एक्सपेक्टेड वीडियो बना दूंगा कि रिजल्ट कब तक आ सकता है इसका, अगर इस, इस, इसके अकॉर्डिंग हम देखें, ठीक है, तो उसको जरूर देख लेना। और इससे पहले कट ऑफ का वीडियो डाल चुका हूँ कि अगर इतने मार्क्स आ रहे हैं तो बिल्कुल आप दौड़ भाग जो हो रहा हो रहा है आपका रनिंग वगैरह जो भी होगी उसकी प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए, और Descriptive Paper की भी जो प्रैक्टिस है वो शुरू कर दीजिए। और कोई भी डाउट होता है ना तो नीचे कमेंट जरूर करिएगा, कल मैं एक और वीडियो डाल दूंगा आपका, जितने भी कमेंट होंगे जो भी डाउट्स होंगे आपके वो मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। चलिए एटीन पॉइंट फोर फोर पे लिखा है यहाँ पर देखिए कि for the post of M T S there will be category wise state wise. तो यहाँ पर मैंने कल जो आपका एमटीएस का कट ऑफ है वो स्टेट वाइज बनेगा और कैटेगरी वाइज, दो एज ग्रुप का बनेगा, अठारह से पच्चीस का और अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप, तो दो तरीके से बनेगा। वहीं हम अगर उसकी देखें कि जो आपका हवलदार का जो हवलदार का जो कट ऑफ है वो किस तरीके से बनेगा, तो आपका हवलदार का जो कट ऑफ है वो आपका कैटेगरी वाइज और सीसीए वाइज बनेगा। सीसीए का क्या मतलब होता है, जैसे एमटीएस में स्टेट वाइज होगा, बिहार यूपी, इसमें होगा सीसीए वाइज, यानी कि देखिए आपको यहाँ पर एक और शो हो रहा होगा कैडेट कंट्रोल अथॉरिटी के द्वारा। यानी कि जैसे आप मान के चलिए आप भोपाल का कट ऑफ जाएगा, बेंगलोर है भोपाल, भोपाल का कट ऑफ जाएगा, भोपाल के अंतर्गत कौन कौन से जोन आते हैं, छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश तो आएगा, छत्तीसगढ़ के सम पार्ट्स हो गए, महाराष्ट्र अंडर नागपुर सीसी है, ठीक है। तो ये भोपाल का एक कट ऑफ जाएगा, उसके तहत आपको चार जगह पोस्टिंग दी जा सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से सी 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 वाइज आपका ये कट ऑफ बनेगा, ठीक है। चलिए इसके बाद 18.5 में लिखा है कि for the post of MTS candidate will be shortlisted for appearing in paper second on the basis of performance computer second, ठीक है। और आपका जो एमटीएस में सिलेक्शन होगा वो पूरा पूरा पेपर फर्स्ट होगा, पेपर जो सेकंड होगा डिस्क्रिप्टिव वो केवल क्वालिफाइंग है, आपको मिनिमम मार्क्स लाना है वो लाइएगा, आपका बस पास हो जाएगा, बट जो मेरिट बनेगी वो फर्स्ट के अकॉर्डिंग बनेगी, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। हवलदार में आ, मैंने बता दिया कि सबसे पहले आपका वो पेपर वगैरह हुआ और कट ऑफ कैसे बनेगा। और हवलदार में वन रेशियो सिक्स में कैंडिडेट बुलाएंगे, लगभग तीन हज़ार वैकेंसी है तो तीन का छः गुना यानी कि तीन छः अठारह, तो अठारह हज़ार कैंडिडेट कहीं ना कहीं इसमें बुलाए जाएंगे, ठीक है। और बाकी इसमें बाकी जो मैंने आपको बता दिया सारी चीज़ें वही लिखी हुई हैं, ठीक है। चलिए, और एज पर टू एटीन पॉइंट और शॉर्ट लिस्टेड फॉर में कैंडिडेट, ठीक है, पी टी पी एस टी, ठीक है। चलिए, और बस इतना ही इसमें लिखा हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो ये है, तो आपका तीन तरीके से कट ऑफ जो है बनेगा, एम टी एस का अलग बनेगा अठारह से पच्चीस, अठारह से सत्ताईस, और हवलदार का जो है वो सी सी ए वाइज बनेगा। उसके बाद आपका हवलदार के लिए पहले पी टी पी एस टी हुआ यानी दौड़ भाग हुई, और फिर दोनों का एक साथ डिस्क्रिप्टिव हुआ, ठीक है। ऐसा हो सकता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि दोनों का डिस्क्रिप्टिव पहले हो जाए और हवलदार के लिए दौड़ भाग है वो बाद में हो जाए, ठीक है। तो ये इसमें देखिए, वैसे तो इस, इसके अकॉर्डिंग देखें तो पहले दौड़ भाग होना, ठीक है। चलिए, और इसके अकॉर्डिंग मैं रिजल्ट के लिए इसके अनुसार रिजल्ट के बारे में बता दूंगा कि कब तक इसका रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो वो वीडियो आपको कल मिल जाएगा। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और कोई भी इसके अकॉर्डिंग डाउट है, मैं ये पूरा नोटिस नोटिस जो है इसका SSC mts का वो वन बाय वन आपके सामने खोल के रख दूंगा कि कैसे क्या चीज़ें होने वाली हैं। तो उसके लिए आप चैनल से जुड़े रहें और कोई भी कमेंट नीचे करिए, मैं कल नेक्स्ट वीडियो में आपके कमेंट का जवाब देने की कोशिश करूँगा। बाकी वीडियो चलाओ लाइक कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।